सबसे बहुत आपको दिखाते हैं रफेल बर बीजेपी क्या कह रही है? बीजेपी क्या रूप लगा रही है आपको बता दें कॉंग्रेस का जूट जागर हुआ है कॉंग्रेस ने कमिशन के लिए अठकाई डील दस साल तक वायुसेना को अच्छे जहास से वंचित रखा दील को अठकाई रखा कमिशन नहीं होने की वज़े से 2007-2012 के बीच कमिशन हुई 2013 से पहले 65 करोड की घूज जो है वो कॉंग्रेस के काल में दी गई है ये बीजेपी संसनी के जारोप लगा रही है अब देखते हैं कैसे रफिल पर कॉंग्रेस बीजेपी पर पलटवार कर रही है तीर साथ रही है देश का सबसे बड़ा रक्षा घूटाला करार दे रही है कॉंग्रेस 41,000 करोड का घूटाला हुआ है कॉंग्रेस का कहना है 526 करोड में बात हुई थी 1670 करोड में खरीद हुई है बिना टेंडर के कौन एरक्राफ खरीदता है 36 महिने में कारवाई क्यों नहीं हुई ये तमाम सबाल जो है वो कॉंग्रेस साथ रही है फ्रांस में रफेल की जो नई रुपोर्ट आई है जिसके बाद बिजेपी ने कॉंग्रेस पर करारा हमला किया है वैस कॉंफरेंस कर बिजेपी रफेल जील में देरी और बिश्चचार समेत कई गंभीर आरोप लगा रही है क्या कुछ कहा संबित पात्राण ने आरोपों की जड़ी लगाते हुए आईए सुनते हैं तो दिल देहल जाता है ये जान करके कि जहां तक रफाइल का विशा है ये कमीशन की कहानी थी बहुत बड़े घोटाले की साजिश थी और ये पूरा मामला 2007 और 2012 के बीच हुआ Agreement for Commission Congress के कालखंड में Agreement for Purchase तो हमने देखा नहीं Negotiation को Conclude होते हुए देखा नहीं मगर वेल येस देर वाज़ अग्रीमेंट अन कमीशन और ये जो अग्रीमेंट अग्रीमेंट अव कमीशन ये जो अग्रीमेंट अव कमीशन है इसके content को आप पढ़ेंगे तो आप हतप्रव हो जाएंगे जो हमने government to government negotiation किये और आज रफैल हिंदुस्तान में आया है और हिंदुस्तान सुरक्षित है पूरे मसले पर जो deal मोधी सरकार की रही है government to government deal उस पे CAG और सुप्रीम कोर्ट के टिपणी रही है कॉंग्रेस ने सरकार परती की हमले की और कहा कि रुफैल घोचाले में सरकार अपनी भूमेकास से बचने की कोशुश कर रही है भारती जनता पार्टी ने एक बड़ा अरूप कॉंग्रेस के उपर लगाया है दस जन्पत पर लगाया है सुनिया गांधी पर लगाया राहूल गांधी पर लगाया कि 2007 से लेके 2012 तक 65 करोड रुपे की घूस ले गई राफेल के मामले में क्या कहेंगे सौधा किस सरकार के तहत हुआ भारती जनता पार्टी सरकार के तहत हुआ बिना टेंडर के 36 विमान किस ने खरीदे मोदी जी ने खरीदे 526 करोड का विमान 1670 करोड में किस ने खरीदा मोदी जी ने खरीदा ब्रष्टाचार नहीं होना चाहिए ये क्लॉज खुद हस्तक शेप करके किस ने हटाया मोदी जी ने हटाया inquiry किस पर होनी चाहिए मोधी जी पर होनी चाहिए बरामद जो ED ने कागज किये 2019 की 26 मार्च को सुशेन गुपता के घर से और ठिकानों से उन कागजों में गोपनिय दस्तावेज हैं जो सुशेन गुपता रक्षा मंत्राले से लेकर दसौल्ट को दे रहा था उन पर क्या तारीक है 2015-2016 inquiry किस ने नहीं की मोधी जी ने नहीं की CBI में शिकायत हुई CBI को मौरिश्यस के एटॉर्णी जनरल ने कुछ फाइलें दी सुशेन गुपता की भुमिका पर रफैल में 36 महीने हो गए इस बात को CBI को ये नहीं कहा गया कि सुशेन गुपता की inquiry की जाए मालूम पढ़ जाएगा किस ने लिए को देश करेगा हमें कुछ नहीं करना अब देश में ये नारा गुंजेगा कि चौकिदार वाकई चोर है